हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मनिशास कीचन, आज हम बनाएंगे ब्रेड पकोडा, इसके लिए हमें चाहिए, ब्रेड स्लाइस, बेसन, हल्दी पाउडर, बेकिंग सोडा, नमक, ग्रीन चटनी है यह, बहुती सिंपल है, इसमें सिर्फ, हरी मिर्च, और लसन और नमक है, इसे मिक्सिय में मैंने पीस लिया है, हम पहले बैटर बना लेते हैं, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर, नमक, स्वाधा नुस्हार, हरी चटनी, हाफ टीस्पून, बेकिंग सोडा, वन पींच, बेकिंग सोडा इसमें बहुत ज्यादा नहीं डालेंगे, और नाव ओईल वड़ा में उसमें रह जाएगा, बैटर हमारे रेडी हो चुका है, बहुत ज्यादा गाड़ा या पतला नहीं करना है इसे, ब्रेट को हम हरी चटनी लगा लेकिंगे, बहुत ही सिंपल चटनी है, मगर टेस्टी बनती है, इसे तरह से हमने दोनों स्लाइस पर चटनी लगा लिए और इसे अई से अभी हम बीच में से इसे, कटला वालेंगे, अभी से हम बना लेते हैं, अईल गराम उच्छे फाइबी से हम एके करके पकड़े बना लेते हैं, को हम हम हाई फ्लेम पे ही रखेंगे तक ही पकोड़ों में आईल ना चला जाए, एक साइड हमारे हो चुके अभी दूसरी साइड भी इसी तरह से हम कर लेते हैं, पकोड़े हमारे रेडियो उच्छे कर भी से निकार लेंगे, इसी तरह से हम बाकी पकोड़े भी इसी तरह से बना लेंगे, अब इस घर पे ज़रूर ट्राइब कीचे बहुती टेस्टी और इजी रेसिपी है, सुबह नाच्टे में या टी टाइम पे ही से खा सकते हैं, इस तरह से बेट पकोड़ा हमारे रेडियो हो चुका है, थैंक्स पॉर वाचिंग।